असलाम लेक्टे वर्वन और वेलकम बैक, एक्सल का लेक्टर नबर 13, वाउटो सेट सेल कलर्स और मेरा नाम है माजज़ शहाब और आएं क्विक्ली स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम लोग सेल्स के कलर्स को सेट कर सकते हैं अपने एक्सल में, तो हमारे पास ये सेल्स हैं, आप आपके पास एक बकिट आइकन नजर आ रहा है आपको ये वाला, ये लिखाव आ रहा है, फिल कलर, इसमें आप लोग अपने सेल्स के कलर्स जो हैं, वो सेट कर सकते हैं, तो मैं आप एक छोटा सा आइकन देख रहा हूँ, इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ, तो लोट्स अफ क कॉलम है, इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ, और ये जितना भी कॉलम है, मुझे रेट कलर में चाहिए, तो मैं यहांसे आके इसको रेट कलर ले लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं, सारा कॉलम जो है वो रेट में हो चुका है, इसी तरह आप लोग किसी भी सेल्स को कलर करना हो जाएंगे नेक्स में हमारे पास color में है कुछ और options वो देख ले दें और वो है ये no fill आप जैसे for example मैंने या पर कोई color कर लिये और मुझे आप ये color हटाने हैं तो आप इस को click करें और यहां से ले ले no fill तो आप देख सकते हैं सारे colors जो है वो जा चुके हैं next आप देख सकते हैं यहां पर एक option है more color इसको मैं click करता हूं तो यहां पर आपके पास एक option आगिया है बहुत से colors आपको नज़रा रहे हैं यहां पर दो options है नीचे एक है current जो आपका selected अभी जो जो select हुआ है color वो है white basically आप सब white देख रहे हैं या फिर आप जो अभी देख रहे है color वो मैं जिदर भी click करता हूं वो अभी एक नया color बन जाता है तो मैं अगर इसको click करता हूं तो यह मेरा new color होगा अगर मैंने इसको ok कर दिया तो वो इसके उपर apply हो जाएगा white से यह light green हो गया है इसमें और option भी है कि आप custom में आ जाएं तो यहां पर आके आप different colors जो है वो उनको खुद से set कर सकते हैं जैसे यह slider आप देख रहे हैं तो यहां पर आपको new और current सेम नज़र आ रहे हैं दोलों तो अगर मैं slider को थोड़ा सा light करना चाहिए उपर ले जा रहा हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर color थोड़ा light हो गया है अगर मैं इसको नीचे ले हूँ तो color dark हो गया है यह यहां पर मैं कि और कौन कौन से हमारे पास options हो सकते हैं related to sell color तो यहां पर मैंने आपको यह सारे options बता दिये हैं अगर मैं यहां पर click कर दूँ यह जो option है इसको कर मैं क्लिक कर दूँ तो यहां पर यह window मेरे सामने आजएगी जिसमें option आ रहा है fill थीक के इसको मैं click करूंगा तो यहां पक के पास यह gradient होते हैं यानि हम multiple colors लाना चाहते हैं for example मैं यहां पर क्लिक करता हूँ मैं कहता हूँ यहां पर आजाए red और दूसरा color आजाए for example yellow आप नीचे यहां पर मैं बना लेता हूँ red में so यह situation है अभी आप चेक करें यह जो इसका style है वो कुछ इस तरह से आपको नज़र आ रहा है उपर green है नीचे red है इसको बोलते हैं horizontal vertical करने तो यह कुछ vertical form में आ जाएगा diagonal करने तो यह कुछ diagonal form में आ जाएगा diagonal down करने तो left side पर आ रहा है from corner इस तरह से corner से red है इस corner से green है और आप इसको center से भी कर सकते हैं center में green आ गया और side हो पर red है so different styles जो हैं वह आपके given है वैं इसको okay करता हूँ okay कर लेते हैं तो कुछ यह styles हमारे पास आ चुके हैं next हम देख लेते हैं फिल में के pattern color so यहां पे patterns भी आप लोग utilize कर सकते हैं pattern क्या है अच्छा यह more colors का option भी है यह वह ही है जो हम देख चुके है last time pattern style यह है पहले तो यहां पर मैं आपको पता तो pattern किया है यह चोड़ा सा picture है जो बिलके बड़ी picture बन जाएगी तो मैं आप एक pattern ले लेता हूँ जैसे यह lines अला ले लेता हूँ तो यह नीचे आपको style नज़र आ रहा है यह default black है आप इसको कर लेते हैं for example red तो यह इस तरीके से आगया ok करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपके colors जो है वो set हो चुके हैं आप इनके border set करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं ok so इस तरीके से कुछ आपका जो cells के colors हैं वो set हो गए है with pattern तो यह different style से different possibilities थी जो कि आप लोग अपने cells से color से related जो है वो set कर सकते हैं आज यह lecture में इतना ही था मिलते हैं किसी और lecture में तब तक लिए thank you, Allah Hafiz